नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, रक्षाबंधन का पर्व है और 15 अगस्त ये दो बड़े पर्व थे और उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे से आपने सेलिब्रेट किया होंगे। अपनी लड़ाई चल रही थी एलडीसी एग्जाम को लेकर। 11 अगस्त को आप जानते हैं एक बड़ा एग्जाम हुआ था जिसके अंदर एक बड़ी, मतलब यूं कह सकते हैं कि जानबूझकर उसमें, अब तो ऐसा लग रहा है कि जानबूझकर उसमें आउट ऑफ Syllabus क्वेश्चन डाले गए हैं। आपने देखे होंगे अध्यक्ष साहब के ट्वीट भी मैंने टेलीग्राम पे शेयर किए थे, तो आपने भी पढ़े होंगे। मतलब जिस प्रकार से वो अपनी मनमानी, अपनी दादागिरी जो कर रहे हैं ना, उस हिसाब से लग रहा है कि युवाओं का भविष्य वास्तव में वो चौपट करके छोड़ने वाले हैं। तो ऐसा होने नहीं देंगे, ऐसा होने नहीं देंगे कि कल को कोई भी आएगा और युवाओं के भविष्य को चौपट करके चला जाएगा, तो फिर क्या मतलब हुआ? क्या युवा इतने कमजोर है? ऐसा तो नहीं हो सकता। दो तीन दिन से बीच में हमने भी थोड़ा एनालिसिस किया है, ये चीज चेक की कि क्या प्रतिक्रिया, थोड़ा इंतजार किया बोर्ड की तरफ से, लेकिन बोर्ड ने तो साफ कह दिया कि कोई पेपर Syllabus से बाहर नहीं है, Syllabus के अंदर है। अगर प्रश्न बाहर आए हैं तो आपको पढ़ना चाहिए। ज्ञान मतलब अपनी जो गलती है उसको छुपाने के लिए तर्क, अलग अलग तरीके के तर्क दिए जा रहे हैं जिनका कोई मतलब नहीं है। अगर एग्जाम इसी प्रकार से जब करवाना होता तो उस एग्जाम का कोई मतलब, वो कहते हैं अध्यक्ष साहब क्या कह रहे हैं, आपने देखा होगा, मैं उनकी बात को रिपीट करूंगा कि इस प्रकार से अगर हूबहू Syllabus से प्रश्न आते हैं तो फिर पेपर का कोई स्तर नहीं रहता। तो ये बात कहां तक सत्य है ये आप समझ गए होंगे भली बात है। मतलब दिमाग से पैदल आदमी इस तरह की बात करता है। भी Syllabus का मतलब क्या है, फिर Syllabus का आधार क्या रहा? फिर तो पेपर आप कोई सा भी विषय भी आप ये फिर अगर इस प्रकार से आपको करना है तो फिर आप ये क्यों बताते हो कि इसमें गणित आएगा, इसमें विज्ञान आएगा, इसमें ये आएगा? फिर तो किसी भी विषय का कहीं से भी क्वेश्चन डाला जा सकता है। फिर तैयारी करने का कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि किसी को कुछ नहीं पता कि कहां से क्या आएगा। जितना भी पढ़ाई करेगा एक स्टूडेंट वो उसके लिए कम होगा। तो इस प्रकार से मतलब फालतू की बात करना जिसका कोई सिर पैर नहीं है, अध्यक्ष साहब कर रहे हैं और बड़े गर्व से मनमानी कर रहे हैं और अपनी गलती को स्वीकार नहीं रहे। नहीं, हमने ठीक किया, हमारे पास एक्सपर्ट की टीम है और हम वो हैं, इस चीज को सपोर्ट भी कर रहे हैं। जहां तक युवाओं के भविष्य की बात है उनको किसी प्रकार का कोई लेना देना नहीं। आपने देखा कि लगातार इस प्लेटफॉर्म द्वारा आपकी आवाज उठाई गई थी और लगातार स्टूडेंट काफी कॉल मैसेज भी आए कि सर आप एक दो दिन से आए नहीं। देखो आपको पता है कि थोड़ा सा फैमिली में है, थोड़ा काम भी हो जाता है, है ना, तो भाग दौड़ थोड़ा थी घर के अंदर, थोड़ा सा काम था। लेकिन इस बीच हम ये भी देख पा रहे थे कि क्या प्रतिक्रिया आ रही है बोर्ड की तरफ से, थोड़ा इंतजार भी करना पड़ेगा। देखो क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, इस वीडियो में बात करने वाले हैं। कुछ टीचर्स हैं जो आपकी बात भी रख रहे हैं निश्चित रूप से। देखो मैं आपको एक बात बता देता हूं, ये कहीं ना कहीं नुकसान किसको हुआ, ये सबसे बड़ा नुकसान है उस युवा को जो लगातार तैयारी कर रहा था।
ये युवाओं का एक संघर्ष है। अगर युवा साथी इसके अंदर नहीं आते हैं, मैं आपको फिर कहना है, कुछ युवा साथी पता नहीं क्या किस सोच के साथ, वो फिर तो एक ही बात होगी, वो अध्यक्ष साहब बात कर रहे हैं, ऐसे युवा बात कर रहे हैं, है ना। चीजों को कई कह रहे हैं कि दसवीं के अंदर आती है कि अरे तो क्या मतलब क्या हुआ इस चीज का, भाई आप सपोर्ट कर रहे हो, भाई गलत चीज को भी सपोर्ट कर रहे हो, भाई चलो सही चीज है उसको तो मानते हैं, लेकिन गलत चीज को भी सपोर्ट करना, फिर आपका मतलब क्या हुआ? एक स्टूडेंट हो, आप पढ़ रहे हो, आप डिग्री ले रहे हो, तो पढ़ा लिखा इंसान होता है ना, वो सही फैसला लेता है, आप गलत के अंदर साथ दे रहे हो। तो युवाओं की बात है और युवाओं को आगे आना होगा। मैंने एक चीज नोटिस की कि युवा जरूर इस बात को कमेंट सेक्शन के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से, घर बैठ के माध्यम से बात अपने रख रहा है, लेकिन क्या वो घर से नहीं निकल सकता क्या? भाई जब आप ये मानो कि जब घी सीधी उंगली से नहीं निकलता, ये कहावत है, तो उंगली को टेढ़ा करना पड़ता है। लेकिन आपको पता है अध्यक्ष साहब है, वो सीधी उंगली से निकलने वाला तो आपको नहीं है, तो अब उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी। भाई यही है भाई, अगर अपना भारत देश आजाद होता था तो भगत सिंह ऐसे ही आजाद हो जाता कि नॉर्मल धरना प्रदर्शन या किसी और चीज से, तो उन्हें फिर फांसी की नौबत ही नहीं आती। वो देश के लिए क्यों कुर्बान हो? उनकी भी एक लाइफ थी, उनकी भी जिंदगी थी, उनके भी परिवार में सब कुछ था, वो भी एक बहुत अच्छी जिंदगी जी सकते थे, ऐसी बात नहीं है। लेकिन वो किसके लिए कुर्बान हुए? हमारे लिए, इस देश के लिए हुए थे। तो उन्हें पता था कि देश की कुर्बानी, ये जो इसके लिए जो कुर्बानी दे रहा हूं, ये मेरे कहीं ना कहीं इस देश के लिए काम आएगी और ऐसे देश आजाद नहीं होगा। तो आज स्थिति कुछ ऐसी है, आपके अधिकारों का हनन होना है, आपको बताया कुछ जाता है, होता आपके साथ कुछ है, आप लगातार तैयारी करो, इस बेरोजगारी की मार से आप उभरे नहीं हो, आर्थिक स्थिति सबकी खराब है, सब पैसा जोड़कर इधर उधर से पढ़ाई कर रहे हैं, किताब खरीद रहे हैं, ठीक है जो भी कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद आपके भविष्य के साथ, मतलब इस प्रकार का, अगर किसी युवा का भविष्य खराब होता है किसी की गलती से, तो वो आपराधिक श्रेणी में आता है। अध्यक्ष साहब ने बहुत बड़ा अपराध किया है, उनकी कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए उनके खिलाफ, जबकि ऐसा नहीं हो रहा है। दूसरी तरफ हम सीएम साहब की बात करें तो सीएम साहब भी तो उनके भी कुछ अलग ही चल रहा है। एक तो वो हवाबाजी की भर्ती आ रही है, उसकी चल रही है, कब भर्तियां आ गई, कब उन्होंने करा दी, उसका भी एक डाटा है ना, मैंने आपके साथ शेयर किया। तो अब वक्त है आपको जागने का। मैं जगाने का प्रयास बार बार कर चुका हूं। युवा साथी जब तक घर से नहीं निकलते ना, तब तक बात नहीं बनेगी दोस्तों। अपने हक की लड़ाई लड़ना कोई बुरी बात नहीं है। आज एक बात बताओ, आज आप नहीं बोलते, चलो कोई दिक्कत नहीं, आपके घर में कोई बाहर वाला आपके घर के बाहर आकर गाली निकाल कर चला जाए तो क्या आप घर में बैठे रहोगे? फिर आओगे ना घर से बाहर निकल के डंडा लेके बाहर पकड़ने उसको मारने के लिए, तो फिर आज क्यों नहीं निकलोगे? आज भी तो आपके आपको गाली दी जा रही है कि आप, ये एक तरीके से गाली है आपको, और क्या है भाई, आपके भविष्य के साथ छेड़छाड़ हो रही है, तो ये क्या चीज है ये बताओ, ये किसी प्रकार का सही है क्या? बिल्कुल भी नहीं है। और आप इस चीज को अगर एग्री कर लेते हो, स्वीकार कर लेते हो, नहीं ठीक है हम कर लेंगे, तो फिर आज जो हुआ ना, इससे बड़ी बड़ा अन्याय आपके साथ फिर होगा। आगे सीईटी हो रहा है, उसमें बड़े स्तर पर काम होगा ये। पशु परिचर, उसमें बहुत ज्यादा बड़े स्तर पर कार्यक्रम होने वाला है। क्योंकि आज अगर इस सिस्टम के खिलाफ नहीं बोला, अगर इस सिस्टम को नहीं सुधारा गया, तो आने वाले समय में ये सिस्टम आपके साथ घोर अन्याय करेगा। क्या आप स्वीकार हो इस बात को? क्या आप एग्री करते हो कि हाँ हो जाए हमारे साथ? फिर पढ़ने का मतलब नहीं, पढ़ने का मतलब पता है क्या? डिग्री लेना नहीं होता कि डिग्री ले ली। पढ़ने का मतलब जागरूक होना कि क्या गलत है और क्या सही है। गलत है तो उसके खिलाफ हम किस प्रकार से अपनी आवाज को रख सकते हैं, है ना। सही है तो उसको कैसे सपोर्ट कर सकते हैं। पढ़ने का ये मतलब होता है, है ना। अनपढ़ व्यक्ति होता है उसको चले कहते थे यार इसको तो ज्ञान नहीं है, पढ़ा लिखा नहीं तो, लेकिन आप तो पढ़े लिखे हो ना, फिर आप इस प्रकार की बातें कर रहे हो तो ये सही नहीं। तो प्रत्येक युवा से कहना चाहता हूँ अब वक्त आ चुका है। दो बातें मैं आपके सामने करूंगा कि आपने हमने ट्विटर कैंपेन चला के देख लिया, भाई साहब के कानों में जू नहीं रंगी है, न सीएम साहब की जू रंगी है, क्योंकि सिस्टम पेचीदा हो गया। अब कैसे ठीक की, देखो हर एक समस्या का समाधान होता है। भविष्य में और एग्जाम होने वाले, आप तैयारी करोगे, उनके उनमें भी ऐसा हो गया तो फिर आपका तैयारी करने का कोई मतलब नहीं रहेगा। तो पहली बात तो मैं आपको फिर कह रहा हूं, अध्यक्ष साहब अपनी मनमानी कर रहे हैं, परीक्षा रद्द होने की संभावना शत प्रतिशत होगी। पहला काम आपको क्या करना है, मैंने काफी सारे स्टूडेंट से बात भी की है, उन्होंने से मुझसे पूछा है तो मैंने उनको सुझाव भी दिया। देखो लीगली तरीके से अब लड़ना होगा आपको, स्टूडेंट को एक होना होगा, चाहे आप किसी माध्यम से पांच दस मिलकर एक एक अलग अलग भी, आप एक साथ इकट्ठा नहीं हो सकते, लेकिन आप अलग अलग स्थान पर अपने स्तर के ऊपर आप कोर्ट का सहारा लेना ही पड़ेगा भैया। आप सीधी सी बात है, न्यायपालिका का सहारा लेना पड़ेगा दोस्तों। दस पंद्रह बीस पचास जितने भी स्टूडेंट हैं, जहां पर जिस प्रकार से मिलो, क्योंकि देखो ये आपके साथ अन्याय हो रहा है निश्चित रूप से। आज हम बोल रहे हैं तो आपके लिए ही बोल रहे हैं। अगर आज आप बात नहीं मानते हो, आगे नहीं आते हो, तो फिर कौन आएगा आपके लिए? फिर हम तो नहीं आएंगे भी। जब आप ही हमारे साथ नहीं हो तो फिर हम आपका साथ किस प्रकार से देंगे? समझ रहे हो इस बात को? तो अध्यक्ष साहब मनमानी कर रहे हैं साफ तौर पर। जब से इन्होंने पद संभाला तब से अपनी दादागिरी बड़े हाई लेवल पे की जा रही है। तो अब इस दादागिरी को कम करने का समय आ गया, और कम कौन करेगा? ये युवा साथी ही करने वाला है, आप में से ही आप सब करोगे, ध्यान करो। तो आपको फिर कहना, एक तो आप याचिका लगाएं भाई, ज्यादा पैसा नहीं लगता है याचिका में। देखो जब पढ़ा हुआ काम नहीं आएगा, दो दो साल के मंथ पानी फिर जाएगा, तो फिर क्या मतलब उस चीज का। बोर्ड जो एविडेंस है वो सारा कुछ मैंने पीडीएफ प्रोवाइड करवा रखा है। एक तो आप याचिका लगाएं, निश्चित रूप से न्यायपालिका पर पूर्ण विश्वास रखें। इस परीक्षा में जिस प्रकार का घोर अपराध किया गया अध्यक्ष साहब के द्वारा, उसके सख्त से सख्त उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। नन अदर आपका परीक्षा जो फर्स्ट पेपर है वो रद्द हो जाएगा। दूसरी चीज, पहली बात तो ये करना है, ये करना ही पड़ेगा आपको। आप नहीं करोगे तो कौन करेगा भी, और तो कोई करने वाला है नहीं, करना आपको पड़ेगा। दूसरी चीज मैं फिर कह रहा हूं, कि लोहा गर्म है, हथौड़ा मारो। बात समझ रहे हो? सभी साथी घर में बैठकर कुछ नहीं होने वाला है। तेईस अगस्त को LDC Paper के अंदर और सीईटी में नेगेटिव मार्किंग को लेकर एक बड़ा आंदोलन होने जा रहा है। मैंने आपको कहा था शुरुआत में, देखो हमारा कनेक्ट सभी के साथ है, लगातार टीचर्स से जो भी साथी और भी हैं, जो युवा साथियों के लिए आवाज उठाते हैं, सबसे हम कनेक्ट रहते हैं, लगातार फोन पे बात होती रहती है। निश्चित रूप से तेईस तारीख वो दिन है जिस दिन सभी समस्त बेरोजगार आपको निवेदन कर रहे हैं कि देखो, एक तो होता है कि बहुत दूर हो, एक जयपुर के आसपास जो भी, देखो कई बार क्या होता है कि अपने भविष्य को बचाने के लिए आपको आगे आना पड़ेगा, कोई आपको फांसी तो लग नहीं रही है, अपनी आवाज रखना और संविधान में आपको अधिकार दिया गया है कि आप अपनी आवाज को रख सकते हैं। तो सभी साथी तेईस अगस्त को इस आंदोलन का हिस्सा बने। आज अगर आप घर से नहीं निकले ना तो फिर कल कोई आपके लिए खड़ा नहीं होगा। अगर आप स्वार्थी बन गए ना तो जो आपके साथ हुआ वो आने वाली आपकी पीढ़ी के साथ भी अन्याय होगा, क्योंकि जब आपने आवाज नहीं उठाई तो फिर आपके द्वारा चलाई गई पीढ़ी भी फिर आवाज नहीं उठाएगी। समझ रहे हो? तो ध्यान कर लेना इस बात का। आज हक के लिए लड़ा जाएगा तो आने वाले दिन सिस्टम का सुधार हो जाएगा निश्चित रूप से। सकारात्मक सोच के साथ अपनी बात को सही तरीके से रखने के लिए तेईस तारीख को दोस्तों आपको जयपुर पहुंचना होगा। बात रही टीचर्स की, देखो पहला युवा साथी, जब युवा साथी पहुंचेगा मैदान में, टीचर अपने आप पीछे आएगा। ध्यान कर लेना, मैं फिर कह रहा हूं, जहां से भी आप पढ़ रहे हो, जिनसे भी कोर्स ले रखा है, ऑफलाइन पढ़ रहे हो, ऑनलाइन पढ़ रहे हो, यूट्यूब से पढ़ रहे हो, आप पहुंचो अपने जयपुर और आह्वान करो अपने टीचर्स को, मेल करो, कमेंट करो, व्हाट्सएप पे मैसेज करो, फोन करो, जितने भी। देखो टीचर कब पहुंचेगा? जब युवा साथी पहुंचेंगे। केवल वहां टीचर जाके खड़ा हो जाएगा तो उससे क्या हो जाएगा? उससे कुछ है, क्योंकि किसके साथ कोई पूछेगा तो किसके साथ अन्याय हुआ? युवाओं के साथ हुआ है। तो युवा होना बहुत जरूरी है, ध्यान करना। अगर आज आप नहीं पहुंचते हो, घर में बैठे रहोगे तो घर में तो पूरी जिंदगी बैठे रहना आपको, केवल स्वार्थ के चलते कि मैं नहीं जाऊंगा तो मेरे से क्या। देखो बूंद बूंद से घड़ा भरता है, बूंद बूंद से घड़ा भरता है। ये सोच के देखो आप, आज इतनी बड़ी बात हुई है और एक्शन नहीं होता है अध्यक्ष साहब के खिलाफ, तो वो क्या करेंगे? मेरा एलडीसी में भी कुछ नहीं बिगाड़ पाए तो और परीक्षा मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, तो वो तो इससे बड़ी मनमानी करेंगे। सोचो आप इस बात को। कुछ स्टूडेंट है वो अंधेरे में है, पढ़ाई करनी पड़ती है, पढ़ोगे सब कुछ आ जाएगा। अरे अब उस अब स्टूडेंट है, मैं उनको जवाब इस प्रकार से नहीं देना चाहता, क्योंकि एज ए टीचर मैं गलत भाषा का प्रयोग नहीं करूं, क्योंकि जिस प्रकार की वो बातें कर रहे हैं थोड़ा सा दिमाग का यूज कर लो, पैदल मत बनो, ठीक है। हर एक चीज का पैटर्न होता है, उसी के अकॉर्डिंग हर चीज होती है। अगर इस प्रकार से होने लग गया कि मनमाना मनमानी करने लगे कि प्रश्न पत्र जो भी आएगा वो लिख देंगे, तो फिर पेपर करने का कोई औचित्य नहीं रहेगा। मैं दो बातें आपके सामने रखी है। SK NAYAK CLASSES आपके लिए हरदम पहले भी तैयार था, अब भी तैयार है, लेकिन आप अगर नहीं आते हो साथ देने तो फिर ये प्लेटफॉर्म भी कितने दिन साथ देगा, ये बताओ। जब युवा साथी साथ नहीं है और युवाओं की बात है और वो पीछे हट रहे हैं, तो फिर टीचर तो फिर अपने आप ही पीछे, फिर तो हमारा काम इतना ही है कि पढ़ाओ और करो। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, हाथ जोड़ के विनती है, निश्चित रूप से आप सभी को पहला काम तो ये करना है, लीगल तरीके से, आपके ज़्यादा पैसे नहीं लगते हैं, आप ऐसे ही जियो का रिचार्ज करके सारे दिन रील्स देखते हैं, दस पंद्रह बीस पचास स्टूडेंट मिलो, एक अच्छे वकील का सहारा लो, कोई बड़ी बात नहीं याचिका लगाना। निश्चित रूप से कानूनी प्रक्रिया के द्वारा आप तो भैया देखो ये फायदा आपके लीगली तरीके से आपके पास प्रूफ है और आपका पक्ष मजबूत है, सिलेबस रखना है, पीडीएफ रखनी है, क्वेश्चंस की मैंने प्रोवाइड करवा रखी है, टू द पॉइंट एक्शन होगा और बोर्ड के अध्यक्ष के खिलाफ कार्रवाई होगी निश्चित, क्योंकि युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ हुआ है। मैं फिर कह रहा हूं। और दूसरा, आपको तेईस तारीख कोई बहानेबाजी मत करो, तेईस तारीख को दोस्तों आपको जयपुर पहुंचना है और इसी आंदोलन को एक महारूप देना है, क्योंकि जितना बड़ा आंदोलन उतनी बड़ी आवाज और सब तक पहुंचेगी तभी दोस्तों कार्यक्रम होगा। अगर युवा साथी नहीं पहुंचता है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, दो चार पांच पहुंच जाएंगे, फिर आंदोलन ठंडा हो जाएगा, फिर बाद में आपकी आवाज कोई नहीं उठाएगा, फिर आप रोते रहना कि आप हमारी आवाज नहीं उठाते। वक्त है, ये वक्त निकल जाएगा, वक्त पे किया गया काम ही असरदार होता है। मैं फिर आपको अवगत करा रहा हूं, दो काम कीजिएगा। एक तो कोर्ट में याचिका जरूर लगाएं, क्योंकि न्यायपालिका ने बोल रखा है कि अगर आपके अधिकारों का आपके साथ अन्याय हो रहा है तो कानूनी प्रक्रिया के द्वारा उसका समाधान किया जा सकता है, तो उसका सहारा लेना ही पड़ेगा। दूसरा, सरकार के कानों में यह बात रखने के लिए कि भी आंख बंद करके बैठने से कुछ नहीं होने वाला, गलत हुआ और इसके खिलाफ कार्रवाई की जाए और एक्शन लिया जाए, और निश्चित रूप से LDC Paper और सीईटी का पेपर होने वाला है। सीईटी में नेगेटिव मार्किंग जो कि पूरे भारत में कहीं नहीं है, फालतू का बमंडर अध्यक्ष साहब ने फैला रखा है। और निश्चित रूप से ये जब कुर्सी पर बैठे ना, तब से ही आपके रोजाना आज ये अपडेट, आज ये नवाचार, आज ये वो, और सारे नवाचारों से एक ही कंक्लूजन निकला भैया, युवाओं का भविष्य चौपट कर दो। क्या आप अपना भविष्य चौपट कराने के लिए तैयार हो? तैयार हो तब तो मत आना यहां आंदोलन में, घर बैठ जाना, कोई याचिका नहीं लगानी। और आप चाहते हो कि हमारे भविष्य को हम इस प्रकार से बर्बाद नहीं होने देंगे, हमारी मेहनत खराब नहीं जानी चाहिए, तो फिर उठो, निकलो, जब तक मत रुको तब तक आपको मंजिल ना मिल जाए। निश्चित रूप से अपराध करने वाले से बड़ा पता कौन होता है?
सहने वाला। तो आप सहने वाले मत बनो। आज अगर आप अपनी आप बात को नहीं रख पाओगे तो फिर आप आने वाली पीढ़ी को क्या संदेश दोगे? ये संदेश दोगे कायरों की तरह घर में बैठ जाओ, ये संदेश दोगे क्या? आप उस देश के वासी है जहां 21 साल की उम्र में भगत सिंह ने फांसी को ले ली थी। किसके लिए? अपने लिए नहीं, आप सबके लिए, इस देश के लिए। आपको तो एक छोटे से आंदोलन का हिस्सा बनना है और उसे मजबूत करना है। समझ रहे इस बात को? तो सभी युवा साथी से एक ही बात कहूंगा, अपनी बात को रखने के लिए जयपुर पहुंचे, भले ही दूर हो, आओ। एक कदम आप बढ़ाओगे तो दो कदम हम भी बढ़ाएंगे, ध्यान करना, समझ इस बात को? निश्चित रूप से। दूसरा काम आपको याचिका लगाने का करना है, क्योंकि हमने देख लिया ट्विटर अभियान के माध्यम से भाई साहब के कानों पर कुछ भी असर नहीं हुआ है। अब न्यायपालिका इनको सीधा करेगी, इनको फटकार पड़ेगी और पेपर को दोबारा करवाएंगे। अपनी बात रखो, पेपर दोबारा करो, बात सीधी सी। दो साल से युवा तैयारी कर रहा था, सारा काम खराब हो गया है, इसका कोई मतलब नहीं है। इसका एक सटीक समाधान हो, चाहे पेपर रद्द कराओ चाहे कुछ और कराओ, लेकिन ऐसा कुछ करें जिससे युवाओं का भविष्य खराब ना हो और आने वाले समय में जितनी परीक्षाएं होंगी वो सही से हो, आगे ऐसा न हो, ये हमारी बात है। मैंने आपके सामने बातें रख दी। अब आप मेरी बात से सहमत हो तो कमेंट सेक्शन के माध्यम से आप अपनी प्रतिक्रिया रख सकते हो, नहीं सहमत हो तो कोई दिक्कत नहीं, हाथ जोड़ के मेरी भी राम राम आपसे, ठीक है। तो सभी साथी बाकी अपनी प्रतिक्रिया कमेंट में देके जानी है, चाहे सही है तो भी देके जाएं, गलत है तो भी देके जाएं, जिससे हम आपके विचारों को जान पाएं कि आप पढ़े लिखे हैं, आपके क्या विचार हैं, ठीक है। निश्चित रूप से तेईस तारीख को पहुंचे जयपुर सभी साथी, इस लड़ाई को मजबूत करें। निश्चित रूप से युवाओं की लड़ाई है, युवाओं को पहुंचना चाहिए। घर बैठकर आज तक न तो किसी को कुछ हासिल हुआ है, निकलना पड़ेगा अगर कुछ करना है, कुछ बदलना है तो, वरना फिर सहन करने की आदत डाल दो। चलिए, उम्मीद करता हूं कि मेरे युवा इतने कमजोर नहीं है। चलिए मिलते हैं इसी के साथ। जय हिंद, जय भारत।